हाय गाइस, मैं हूं ज्योति और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से आपके चेहरे के दाग धब्बे निशान पैचेस से चेहरे पे पड़ जाते हैं। कई बार क्या होता है, फोरहेड हमारा डार्क हो जाता है, चेहरा ठीक होता है, या कई बार होठों के चारों तरफ कालापन हो जाता है, या चेहरे पे किसी तरह के दाग धब्बे पड़ जाते हैं, कोई पिंपल्स का दाग हो सकता है, या फिर किसी भी तरह के चेहरे पे जो है कई बार काले काले दाग धब्बे आ जाते हैं। सूरज की किरणों से भी कई बार क्या होता है, चेहरा कहीं कहीं से बहुत काला पड़ जाता है, नोज पे दाग पड़ जाता है, चीक्स पे पड़ जाता है। उसको आप किस तरह से बिना कोई जो है मेडिकल बाहर की गोलियां दवाई खाए बिना, कोई बहुत महंगी दवाइयाँ लगाए बिना, घर पे ही नेचुरल तरीके से आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, इस टॉपिक पे आज हम बात करने वाले हैं। दोस्तों, जो रेमेडी, जो तरीका आज मैं आपको बताने वाली हूँ, आपको जो है तीन दिन तक तीन चीज़ें करनी है। हर रोज़ आपको अलग अलग स्टेप करना है। ये तीन चीज़ें आप तीन दिन तक कंटिन्यू कर लोगे तो क्या होगा, आपके चेहरे के दाग धब्बे बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। और ये मैं आपको बोलने के लिए ही नहीं बोल रही हूँ, आप ज़रूर ट्राई करना, आपके चेहरे की जो ये प्रॉब्लम्स है, दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे, चेहरे पे चमक आएगी, चेहरे पे रौनक आएगी और बच्चों की तरह बिल्कुल आपका चेहरा जो है एकसार हो जाएगा, किसी भी तरह के दाग धब्बे निशान जो है नहीं बचेंगे। तो दोस्तों, आज की रेमेडी में आपने क्या करना है, पहले दिन डे वन पे आपने क्या करना है, आपको लेना है एक टमाटर। टमाटर को आपको बीच से कट करके जो उसका आधा हिस्सा लेना है और इसको अच्छे से अपने पूरे फेस पे इस तरह से रब करते हुए पूरे चेहरे पे, अपनी गर्दन पे, फोरहेड पे अच्छे से आपको जो है उसे मसाज करना है। और जब तक करना है, जब तक कि वो जो आधा टमाटर है ख़त्म ना हो जाए आपके चेहरे पे लगाते लगाते। और इसको यूज़ करने के बाद आपको 10 मिनट के लिए उसे ऐसे ही अपने चेहरे पे लगा हुआ छोड़ देना है और उसके बाद से नॉर्मल वाटर से आपको अपना चेहरा वॉश कर लेना है, धो लेना है। और आप देखेंगे कि आपके चेहरे पे जो रौनक आएगी, जो चमक आएगी कि वो देखने लायक होगी। ठीक है जी, पहले दिन आपने ये करना है। डे टू पे आप क्या करेंगे, आपको लेनी है थोड़ी सी ग्लिसरीन। ग्लिसरीन आपने लेना है, आप कुछ बूंदे ग्लिसरीन की अपनी हथेली पे लेंगे और इस तरह से अपने चेहरे पे डैप डैप करते हुए आपको अपने पूरे फेस पे लगाना है। थोड़ी सी मसाज करेंगे, 15 से 20 मिनट के लिए लगा हुआ छोड़ देंगे और उसके बाद से उसको भी नॉर्मल पानी से वॉश कर लेंगे। डे टू पे आप ये करेंगे। अब आप बात आती है कि डे थ्री पे आपने क्या करना है। तीसरे दिन आप क्या करेंगे, एक चम्मच आपने लेना है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर, जो आप घर में आपके किचन में इजीली मिल जाएगा। एक चम्मच बेसन में आपको इतना गुलाब जल डालना है कि वो आपका ठीक सा पेस्ट बन जाए, ना ज़्यादा गाढ़ा हो ना ज़्यादा पतला हो। अच्छे से मिक्स करके पूरे चेहरे पे आपको वो पेस्ट जो है लगा लेना है।
आपके चेहरे पे लगाने के बाद आपको सूखने के लिए छोड़ देना है। सूख जाएगा तो चेहरा वॉश कर लेंगे। बेसन और जो है रोज़ वाटर के जो पेस्ट आप बनाएंगे उसको लगाने के बाद अगर आपकी ऑयली स्किन की भी प्रॉब्लम है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। और साथ साथ ये तीन स्टेप आप तीन दिन तक करेंगे तो आपके चेहरे के दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे, निशान ख़त्म होकर आपके चेहरे पे चमक भी आएगी और आपके चेहरे पे जो है बच्चों के चेहरे जैसी रौनक आ जाएगी, सारे दाग धब्बे आपके ख़त्म हो जाएंगे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आपको इस तरह से ये जो चैलेंज है करना है। मैं आपको गारंटी देती हूँ कि कुछ ही दिन में आपका चेहरा बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा शानदार हो जाएगा, सारे दाग धब्बे ख़त्म होके चेहरे पे चमक आएगी, रौनक आएगी। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें। इसके अलावा जो भी हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर ले, साथ में जो बेल आइकन आता है ना उसको जरूर दबाइएगा ताकि हमारी हर न्यू वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। ओके फ्रेंड्स, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।